Hey everyone, welcome back to our channel. तो मैं एक बार फिर से लेकर आई हूँ आपके लिए बहुत ही काम आने वाली कुछ ऐसी tips जो आपने ना कभी देखी होंगी ना सुनी होंगी। कुछ अनोखे tips हैं जो मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ। अगर अच्छे लगे तो प्लीज़ लाइक शेयर कमेंट करना और चैनल पर न्यू है तो प्लीज़ सबसे पहले चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। और ये कुछ ऐसी tips हैं जो आपकी डेली लाइफ में काम आने वाली हैं, आपका समय, पैसा और स्पेस, वो भी घर में जो मतलब कहते हैं ना सामान रखने के लिए जगह कम पड़ जाती है, वो बचाने वाली हैं। तो कुछ किचन से रिलेटेड tips हैं और कुछ आपकी डेली लाइफ से रिलेटेड हैं जो मैं शेयर करूँगी आपके साथ। डेफिनेटली आपको पसंद आएँगी और आप भी उनको फॉलो कीजिएगा। अच्छी लगे तो लाइक शेयर कमेंट कीजिएगा। वेलकम है आपका मेरे चैनल पर।
बिना देरी।
किए करते हैं वीडियो स्टार्ट। फर्स्ट tips है हमारी कपों को लेकर। हमारे घर में स्पेस की बहुत ज़्यादा कमी हो जाती है, कप समझ में नहीं आता क्या करें, तो हमें लेने हैं कप और उनको किस तरह से रखना है। तो देखिए एक कप लिया है मैंने, इस तरह से एक कोना होता है ना जो हैंडल होता है उसको इसमें फंसा लिया है। और अभी हम लेंगे दूसरा कप, मतलब एक तो इसमें फंस गया, दो हो गए, अभी तीसरा लेते हैं तो इसको इस हैंडल में रख लेंगे। और जो ये चौथा लिया है इसको इस हैंडल में अच्छे से मैनेज कर देंगे और इसके अंदर से एकदम जब इस तरह से करेंगे ना आप तो ये चारों फिक्स हो जाएँगे। तो इस तरह से आप इसको कहीं भी अपने स्टोर रूम या बेड या जहाँ भी आपको कंफर्टेबल फील हो आप इसको रख सकते हैं। बॉक्स के अंदर करके भी रख सकते हैं जिससे क्रैक ना हो। बट अभी मेरे पास बॉक्स नहीं था तो मैंने इस तरीके से ये रख लिया। ये एक्स्ट्रा कप थे, काफ़ी कप हो चुके हैं किचन में। तो अगर आपके साथ भी ये समस्या होती है तो आप इस तरीके से अपने कपों को रख सकते हैं, क्योंकि एक एक कप को किस तरीके से रखेंगे उस पर डस्ट आ जाएगी। अगर आप इनको इस तरह से पैक करके रखेंगे तो ना डस्ट आएगी और ना ही ये क्रैक होंगे। आप ऐसे न्यूज़पेपर में इनको फोल्ड कर लें और इसके बाद ना आपको क्या करना है, फोल्ड करने के बाद कोई रबड़ हो या फिर आप कोई धागा की मतलब सुतली भी हो सकती है, सुतली भी होती है लोगों के घरों में, उसको मतलब ऊपर से कवर कर दें, बाँध दें। तो देखिए इस तरीके से आप इनको कहीं भी रख सकते हैं। तो है ना कमाल की tips, अच्छी लगे तो शेयर ज़रूर करना। और अभी चलते हैं सेकंड tips पर। तो चलते हैं सेकंड tips पर। तो देखिए हमारे पास होती हैं घर में बहुत सारी साड़ियाँ, और जैसे कि अभी विंटर गई और अभी हमें सिल्क की साड़ियाँ रखनी हैं, क्योंकि सिल्क गर्मी में नहीं पहना जाता है, तो उसको किस तरीके से मैनेज करें, ऑर्गेनाइज़ करें, वो ही बताने वाली हूँ। तो आप उसे अच्छे से कबर्ड में या जहाँ भी आपके स्पेस है रखें, तो किस तरह रखें केयरफुल होके, जिससे वो ख़राब ना हो और नेक्स्ट विंटर में आपकी साड़ी एकदम फ्रेश निकले। या तो आप कोई कॉटन का दुपट्टा हो उसमें भी इसको अच्छे से कवर करके रख सकते हैं, उससे भी सिल्क की साड़ी बिल्कुल ख़राब नहीं होती है। बट मैं बना बताने वाली हूँ आपको एक यूनिक तरीका, पता होगा वैसे आपको, लेकिन फिर भी मैं बताने वाली हूँ। न्यूज़पेपर की हेल्प लीजिए, उसको अंदर अच्छे से उसको सेट कर दीजिए और इस तरह से फोल्ड करना है, तय लगानी है साड़ी की। देखिए ऐसे आपने देखा होगा दुकान वाले इस तरीके से रखते हैं, वो कारण होता है जिससे कि साड़ी एकदम ख़राब ना हो, उसकी क्रीज़ ख़राब ना हो और वो आपको ऐसे ही मिले <laughs> नेक्स्ट ईयर भी जैसे कि एकदम न्यू साड़ी हो। तो आप इसे ज़रूर फॉलो कीजिएगा। अच्छी लगे tips तो लाइक शेयर कमेंट कीजिएगा। अभी चलते हैं अपनी थर्ड tips पर। तो चलिए जी चलते हैं थर्ड tips पर जो होने वाली है किचन से रिलेटेड। तो मेरे पास हैं बहुत सारे टिश्यू पेपर और टिश्यू पेपर को हम किस तरह से ऑर्गेनाइज़ करें। अगर कोई गेस्ट आ जाते हैं, हमें नहीं समझ में आता है, हम ऐसे ही रख देते हैं। तो कुछ लोग देखिए, मैंने भी देखा है वीडियोस इस तरीके से दिखाते हैं कि कांच का गिलास लिया, उसको हल्के हल्के से प्रेस करते हैं तो फॉइल पेपर में एक डिज़ाइन क्रिएट होता चला जाता है और वो बहुत ही खूबसूरत सा डिज़ाइन बनने लगता है, जो मैंने भी ट्राई किया। बट वो पता है कौन से मतलब कौन से टिश्यू पेपर में होता है, वो होता है जो बहुत ही लाइट वाले टिश्यू पेपर होते हैं। बट ये लाइट नहीं है, थोड़े मोटे हैं, तो उनको किस तरह से ऑर्गेनाइज करना है, आपको लेना है टिश्यू पेपर। जैसे आपके घर में गेस्ट आ जाते हैं, खाने के टेबल पर आपको टिश्यू पेपर रखने हैं, तो इस तरीके से आप उसको फोल्ड कर लीजिए। और आप जैसे आठ से दस आठ से दस टिश्यू रखना चाहते हैं तो उसे इस तरीके से बार-बार करके भी रख सकते हैं और एक साथ भी फोल्ड करके रख सकते हैं। काफ़ी अच्छे लगते हैं और इजीली आप उनको निकाल सकते हैं और यूज़ कर सकते हैं। तो कैसी लगी आपको ये tips बताइएगा ज़रूर कमेंट करके। अच्छी लग रही हैं तो लाइक शेयर कमेंट कीजिएगा। चैनल पर न्यू है तो चैनल को सबसे पहले सब्सक्राइब कर लीजिएगा। काफ़ी अच्छी tips हैं। आप ये देखिए कितने अच्छे से ऑर्गेनाइज हो गए हैं हमारे टिश्यू पेपर और आप इसको अपनी खाने के टेबल पर रख सकते हैं। तो अभी मैं चलती हूँ फोर tips पर। तो देखिए ये क्या है, जैसा कि आप देख रहे हैं मेरे हाथ में झाड़ू, तो मैं झाड़ू से क्या करने वाली हूँ, बहुत ही कमाल की tips है और जो आपकी डेली लाइफ में बहुत ही आ, काम आने वाली है। आपको लेनी है एक झाड़ू की सीख, उसको अच्छे से ब्रेक कर लेना है, बीच में से तोड़ लेना है। और अभी क्या मैं करने वाली हूँ, देखो cleaning करने वाली हूँ। क्योंकि क्या होता है, मिक्सी तो सभी के पास होती है, इजीली वो ऊपर से तो साफ़ हो जाती है, बट मिक्सी में कुछ स्पेस ऐसा होता है कि हाँ वहाँ तक हमारी फिंगर या कपड़ा नहीं जा पाता है, तो उसको किस तरह से साफ़ करें। तो मैंने कॉटन की हेल्प ली है। आप चाहें तो अच्छी सी एक कॉटन ले लें, मेरे पास इस टाइप की थी, पर मैंने क्या किया उसको कॉटन को ब्रेक कर लिया बहुत जगह से, तो वो सेट ही नहीं हो पा रही है इसमें सींक में। लेकिन आप चाहें तो कॉटन को अच्छे से फैलाकर सेट कर लें, उसके बाद इसमें सीख में एडजस्ट कर लें। बट अगर ऐसा नहीं होता तो क्या करना है वो बताने वाली हूँ मैं।
तो आपको इस तरह से कॉटन को फैला लेना है और सींक में आ, सेट करने के बाद वो नहीं हो रही है ना, वो हट जाएगी जब आप cleaning करेंगे। तो आपको लेनी है सेलो टेप। सेलो टेप से ऊपर की साइड से अच्छे से इसको फिक्स कर लेना सीख के साथ। तो अभी ये कॉटन कहीं नहीं जाने वाली है, वरना तो क्या होगा, जैसे आप cleaning करेंगे ये कॉटन बार बार निकल जाएगी, आपको प्रॉब्लम होगी, कोई फ़ायदा नहीं होगा। तो अभी क्या करना है, और अच्छे से सेट हो जाए तो हम लेंगे पानी की हेल्प और थोड़ा सा पानी ले लेंगे जो मैंने पहले से ही रखा हुआ था बाउल में, और उसको अच्छे से यहाँ पर जो उसमें एक्स्ट्रा वाटर है निकाल देंगे और उसको हल्के हल्के हाथों से यहाँ इस पर सेट कर लेंगे, ठीक है। अब ये हो चुकी है सेट। अब हम कैसे करेंगे cleaning वो बताती हूँ मैं। देखिए ये स्पेस होता है सभी की आ, मतलब मिक्सी में होता है, यहाँ पर तो बिल्कुल भी हम cleaning नहीं कर पाते हैं, बहुत मुश्किल हो जाती है। अब इजीली आप क्लीन कर पाएंगे अपने मिक्सर, जूसर, ग्राइंडर सभी को इस ट्रिक से। और इस तरीके से आप मिक्सी के उस कोने को भी साफ़ कर देंगे जहां आपका कपड़ा या फिर आपके स्क्रब या फिर कहते हैं ना कि cleaning नहीं कर पाते, नहीं जा पाता है ऐसे ऐसे कोनों में, तो अभी ये इजीली क्लीन कर देगा इसको। ये देखिए अंदर तक मैं इसको इसी की हेल्प से करने वाली हूँ। मैंने पहली वाली वीडियो में भी आपको नींबू की हेल्प से मिक्सी को साफ़ करना बताया था, वो भी काफ़ी कमाल की tips है। आप नींबू को अच्छे से रब कर लें, उसके बाद कपड़े से पोंछ दें, एकदम शाइनिंग आ जाती है मिक्सी पर और क्लीन भी हो जाती है। अभी ये दूसरा तरीका है, ये देखिए इससे भी बहुत अच्छी cleaning होगी आपकी मिक्सी की। देखिए कितनी डस्ट आई है, आई है ना, जबकि ये साफ़ थी मिक्सी लेकिन फिर भी कोने-कोने में बहुत सारी डस्ट रह जाती है। तो है ना कमाल की tips. चलते हैं अपनी नेक्स्ट tips पर। अगर tips अच्छी लग रही हैं तो लाइक शेयर कमेंट कीजिएगा। तो हमारी जो नेक्स्ट tips है वो है हमारी प्रेस से रिलेटेड। देखिए सभी के घर में आयरन होती है, प्रेस बोलते हैं, कुछ लोग आयरन बोलते हैं, है ना। तो अ, वो क्या करते हैं, उनका जो मतलब जैसे प्रेस कर ली उसके बाद उसको ऐसे ही रख देते हैं, तो उसके कारण क्या होता है वायर सारी मुड़ जाती है। अच्छे से हम जब प्रेस करने बैठते हैं बहुत टाइम तो उसको सुलझाने में लग जाता है वायर को। तो कभी भी इस तरीके से ना रखें, हमेशा उसको ना अच्छे तरीके से वायर को जैसे मैंने फोल्ड किया है ऐसे फोल्ड कर लें। और उसका जो हैंडल होता है, हैंडल में देखिए मेरे पास है एक पुरानी वॉच, ये ख़राब हो चुकी है, इसका कोई यूज़ नहीं हो रहा था मेरे घर में, तो मैं अब इसी से बताने वाली हूँ क्या करेंगे, इसको घड़ी पहना देंगे। जैसा कि टाइटल में भी देखा था, अपनी वॉच मतलब अपनी प्रेस को वॉच पहना कर देखें, घड़ी पहना कर देखें, फिर क्या होता है। तो देखिए ये बेकार घड़ी थी, मैंने इस तरीके से इसको इसके अंदर अच्छे से पहना दिया इसको। तो अभी क्या हो रहा है, इसको ऐसे करने से इसकी जो वायर है वो भी अच्छे से सेट हो गई है, वो मुड़ेगी नहीं, वो ख़राब नहीं होगी। जब आप आयरन करेंगे इजीली पूरी वायर खुल जाएगी और कोई भी उसमें ब्रेक नहीं होंगे और आगे तक अच्छी आपकी आयरन चलने वाली है। तो इस ट्रिक को ज़रूर फॉलो कीजिएगा, अच्छी लगे तो लाइक शेयर कमेंट कीजिएगा। ऐसी ही बेहतरीन tips लेकर आती रहूँगी आपके लिए। चैनल पर न्यू है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अपना ख्याल रखिएगा। Bye bye guys, take care.